आवाज़ कितनी है दोस्तों? कभी तो अच्छा लगे सब्सक्राइब करें, शेयर करें। आपसे मेरा विनम्र अनुरोध है। Vchnamrt, हरे हरे। अपने चलने की तैयारी है, समय कम है, अतः ये विचार करना चाहिए। यदु यदि परमात्मा का चिंतन रहते हुए मृत्यु होवे तो बहुत भारी दुख की बात है मित्रों। भाइयों, आप विचारो तो सही, आप क्या कर रहे हो, क्यों नहीं सोचते हो? यदि पाँच मिनट भी व्यर्थ चले जाएं तो रोना चाहिए कि हम अनाथ की तरह मारे गए। आपका समय जो दुरुपयोग में जाता है उससे कितनी हानि है, जरा विचारना चाहिए कि हम अपने समय को व्यर्थ दुराचार में व्यतीत कर रहे हैं। मनुष्य शरीर के अतिरिक्त अन्य शरीर में साधन नहीं बनता, इसलिए अपना हरे हरे समय व्यर्थ न गंवावे, काम न बने वहाँ तक एक बात भी व्यर्थ न करनी चाहिए। भाइयों, आप लोगों को रात में नींद किस तरह आती है? क्योंकि आपके घर में आग लग रही है और आप उसका कुछ उपाय नहीं करते, उल्टे निशंक होकर सो रहे हो। ऐसी हालत में आपको पागल न कहा जाए तो क्या कहा जाए? याद रखो, यदि तुम न चेतेगे तो तुम्हारे ऊपर महान विपत्ति आने वाली है। वह क्या कि जब तुम्हारा ये शरीर छूट जाएगा तब तुम्हें न जाने किस योनि की प्राप्ति होगी मित्रों। इसलिए जल्दी चेतना चाहिए और विचार करना चाहिए कि हम कौन हैं, कहाँ से आए हैं, क्या कर रहे हैं, क्या करना चाहिए और कौन मेरा साथ देने वाला है। जब ये शरीर भी तुम्हारे साथ न चलेगा तो फिर स्त्री पुत्र धनादि का तो कहना ही क्या है। क्या तुम्हारे पास ताम्र पत्र है या यमराज से मित्रता है? यदि नहीं तो फिर जल्दी ही चेतना चाहिए, नहीं तो महान दुर्गति होने वाली है। भाइयों, विचारो तो सही, किसके भरोसे आप नहीं चेतते हैं? जो समय पूर्व में व्यतीत हो चुका उससे अच्छा बिताना चाहिए। जरा मन में तो सोचो कि अब तुम क्या चाहते हो। तुम झाड़ी, आश्रम, स्वर्ग आदि बहुत जगह घूमे हो और भी जहाँ चाहे घूम लो, सब यही कहेंगे कि भजन ध्यान सत्संग सेवा करो। ऐसा कोई नहीं कह सकता कि तुम निश्चित बैठे रहो जिससे तुम्हारा उद्धार हो जाएगा। भला तुमको जंगल और पहाड़ में ऐसा कौन महात्मा मिलेगा जो बिना साधन के उद्धार कर दे। इसलिए जो समय बीत चुका वह बीत चुका, अब तो चेतो, जो तुम संग्रह कर रहे हो वह तुम्हारे क्या काम आएगा। मरने के बाद कुछ भी नहीं कर सकोगे। इसलिए जहाँ तक शरीर है पाकर ऐसा काम करना चाहिए जो आपके साथ जावे। भाइयों, आपको इस तरह कौन चेताएगा? किसको क्या गर्ज है? आपको भगवान ने बुद्धि दी है जिसे विचारना चाहिए कि हम जो काम कर रहे हैं ये ठीक कर रहे हैं या नहीं। सज्जनों, ये मनुष्य शरीर ऐसा अनमोल है कि इसका एक वर्ण, एक क्षण भी करोड़ों रुपए देने पर भी नहीं मिल सकता। इस शरीर से किए हुए पापों में अनेक योनियों में करोड़ों वर्षों तक भोगना पड़ता है। सज्जनों, आवाज की दुनिया के दोस्तों, तुम्हारे आचरणों और कर्मों की तरफ देखो और सोचो कि इनमें कितनी दुर्गति होने वाली है। इस प्रकार सोचकर खूब सावधानी के साथ काम करना चाहिए। भाइयों, तुमको नींद कैसे आती है और किस प्रकार हंसी सूझती है? क्योंकि जिस मनुष्य को फांसी होने वाली है उसकी नींद कैसी और हंसी कैसी। हरे हरे। परोक्ष कार्य हंतार प्रत्यक्ष प्रियवादिना वर्जयत्रादश मित्रम विषकुंभ पयो मुखम। जो पीठ पीछे कार्य को बिगाड़े और सामने होने पर मीठी मीठी बातें बनाए, ऐसे मित्र उस घड़े के समान त्याग देना चाहिए जिसके मुंह पर तो दूध भरा हुआ हो परंतु अंदर विष भरा हुआ हो। ऊपर से मीठे और अंदर से दुष्ट व्यक्ति को मित्र नहीं कहा जा सकता है। आवाज की दुनिया के दोस्तों, भाइयों, बहनों, मित्रों, सत्संग प्रेमियों, सज्जनों, जय हो परिवादिगार की। सब्सक्राइब फ्री है, सब्सक्राइब करने की महती कृपा करें।